Let's make Afghani egg curry in my way. बहुत ही सिंपल और बहुत ही गजब की रेसिपी है। तो उसके लिए सबसे पहले तो हमें एक सॉस पैन रखना है और उसमें डाल देना है हमें पानी। पानी डालने के बाद मैंने दो इसमें मीडियम साइज़ की प्याज ली हैं, तो वो हम सारी इसमें बड़े बड़े टुकड़ों में काट के इसमें डाल देंगे सॉस पैन में। इस तरीके से बड़े बड़े टुकड़े करना है हमें छोटे छोटे पीसेस नहीं करना है। एक प्याज के मैंने चार टुकड़े किए हैं। अब इसको हम अच्छे से कवर करेंगे और पाँच मिनट तक इसको लो फ्लेम पे पकने देंगे। उसके लिए अब हम एक बाउल रखेंगे, फिर डाल देंगे इसमें किसा हुआ गरी, साथ में डालेंगे पॉपी सीड्स, इसको खसखस भी बोलते हैं। फिर डाल देना है हमें इसमें कुछ काजू, क्वांटिटी सारी मैंने आपको स्क्रीन पे मेंशन करके रखी है। फिर डाल देना है हमें इसमें बादाम, तो मैंने सिर्फ दो ही डाले हैं, काफ़ी गर्म होते हैं। फिर इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा गुनगुना पानी और इसको हम रेस्ट देंगे। अच्छे से पहले तो मिक्स कर देंगे, इसमें गरी और ये खसखस अच्छे से मिक्स हो जानी चाहिए और इसको रेस्ट देंगे। अब ये प्याज तो ठंडी हो गई है, तो हम इसका एक ब्लेंडर जार में ट्रांसफ़र करेंगे और इसको हमें अच्छे से पीस लेना है, फाइन एकदम इसका पेस्ट तैयार कर लेना है। अब कोई भी बर्तन रखेंगे तो मैंने हमेशा की तरह एक कढ़ाई रखी है और उसमें डाल देंगे हम ऑयल। ऑयल डालने के बाद हमें काफ़ी अच्छे से उसको गर्म करना है जब तक इसमें धुआं ना आने लग जाए। काफ़ी अच्छे से गर्म करने के बाद इसमें जो हमने पेस्ट तैयार किया था प्याज का, वो हम इसमें गर्मा गर्म तेल में डाल देंगे, अच्छे से डालेंगे और इसको हमें दो तीन मिनट तक हाई फ्लेम पे कुक करना है। गैस को स्लो ना करें, इसको हाई फ्लेम पे कुक करेंगे। जब ये अच्छे से पक जाएगा तो फिर इसमें ऐड कर देंगे हम लहसुन अदरक का पेस्ट और इसको भी डाल के हम अच्छे से भून लेंगे। फिर हमने जो इसको भिगो के रखा था ड्राई फ्रूट्स वगैरह, वो हम प्याज वाले ब्लेंडर में जार के सारा हम पीस लेंगे। वही सेम जार है, मैंने उसको धोया नहीं है। सारे ड्राई फ्रूट्स इसमें ट्रांसफ़र करके आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, वैसे ज़रूरत नहीं है। और बस इसको हमें पीसना है तो हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी हरी मिर्ची, साबुत हरी मिर्ची ऐड कर देंगे। फिर डाल देंगे इसमें हम थोड़ी सी धनिया। धनिया मैंने डाली है तो स्टेम्स के साथ ही डाली है। डालने के बाद इसको हम अच्छे से कवर करेंगे और उसका एक पेस्ट तैयार करेंगे। इसमें मैंने कोई भी पानी ऐड नहीं किया है, पेस्ट बिल्कुल रेडी हो गया है, बिना पानी के अच्छे से पिस गया है। अब इसको हमें कर देना है साइड में, अच्छे से इसको साइड में कर देंगे। अब हम इसमें ही पेस्ट को डाल देंगे कढ़ाई में। काफ़ी अच्छे से मसाला तो भुंज गया था, जो हमने पेस्ट तैयार किया था वो भी इसमें डाल दिया है और इसको हम अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हमें भूनना है। थोड़ा सा हम इसमें पानी ऐड करेंगे, तो वही जार को मैंने साफ़ करके थोड़ा सा पानी डाल दिया है। मिक्स करते जाएंगे, इसको भूनते जाएंगे और इसको हमें तब तक भूनना है जब तक ऑयल रिलीज़ ना होने लगे। फिर डाल देना है हमें नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और थोड़ा सा डालेंगे इसमें काली मिर्च का पाउडर। बस इतना ही जाएगा इसमें, मसाले में कुछ और चीज़ नहीं जाएगी इसमें।
फिर से इसको मिक्स करेंगे और भून लेंगे काफ़ी अच्छे से। फिर डाल देना है हमें इसमें दही। तो मेक श्योर कि दही खट्टी ना हो, फ्रेश हो एकदम, तो इससे काफ़ी क्रीमी क्रीमी सा टेस्ट आएगा। फिर इसको मिक्स करेंगे हम और अगेन इसको भूनेंगे जब तक इसमें ऑयल रिलीज़ ना होने लग जाए। इस तरीके से मसाला भुन जाएगा तो हम इसमें ऐड कर देंगे हम फ्रेश क्रीम। मैंने अमूल की ली है, आप चाहें तो घर के दूध की मलाई भी ले सकते हैं, जो भी अवेलेबल हो आप उसमें बस थोड़ी सी डलना चाहिए, अच्छा फ्लेवर आने के लिए क्रीमी सा रहता है, एकदम रिच और क्रीमी। फिर इसको पका लेंगे जब तक ऑयल रिलीज़ ना होने लगे। इसको बस हमें भूनते जाना है, इसमें थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन जब ये बन के तैयार होती है तो काफ़ी टेस्टी लगती है। थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करेंगे, इसमें ग्रेवी एडजस्ट करने के लिए मैंने पानी ऐड किया है, आप दूध वगैरह ऐड ना करें, वैसे भी ये ऑलरेडी काफ़ी हैवी हो गई है इसकी ग्रेवी। अच्छे से खोलते खोलते इसको पका लेंगे। अब मैंने एक फ्राई पैन रखा है और उसमें डाला है ऑयल, थोड़ा सा ऑयल डाला है। थोड़ी सी इसमें डाल देंगे हम शिमला मिर्च बड़े बड़े टुकड़ों में कटी हुई, साथ में डालना है हमें बड़े टुकड़ों में कटा हुआ प्याज, इसको मैंने बड़े टुकड़ों में करके रखा था, और कुछ नहीं डालेंगे इसमें, बस थोड़ी सी मैंने मटर डाली है, आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, बॉयल करके रखी थी मैंने, बिल्कुल थोड़ी सी डाली है। साथ में डाल देंगे अंडे, मैंने चार लिए हैं, आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। बस बिल्कुल थोड़ा सा नमक डाल के इसको दो तीन मिनट तक हाई फ्लेम पे कुक करेंगे। इसको फ्लेम को स्लो नहीं करना है, इसको हाई फ्लेम पे कुक करना है। बस हल्की सी सब्जियां पक जाएं और इसमें हल्का सा एक कलर आ जानी चाहिए। बस ग्रेवी तो हमारी बिल्कुल रेडी होने को है। तो फिर इसमें ऐड कर देंगे हम थोड़ी सी कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें जो भी हमने अंडे और वेजीज सौते की थी वो सारी हम ग्रेवी में ट्रांसफ़र कर देंगे और अच्छे से कर लेंगे इसको हम मिक्स। बढ़िया से इसको मैंने चला लिया है काफ़ी अच्छे से। बस ग्रेवी हमारी बिल्कुल रेडी हो गई है और फ्लेम को कर देना है हमें ऑफ। इसको जब भी हम इसमें सौते की हुई वेजीज और अंडे डालेंगे तो बस एक बॉयल आ जानी चाहिए, उसके बाद हम गैस को कर देंगे बंद एंड इट्स डन. अब गार्निश करेंगे, मैंने इसको निकाल लिया है प्लेट में सर्व करने के लिए। अब हम गार्निश करेंगे थोड़ी सी फ्रेश क्रीम से, ऑप्शनल है बिल्कुल, बस अच्छा सा दिखने के लिए मैंने थोड़ी सी इसमें फ्रेश क्रीम डाली है। बन के तैयार है हमारा मज़ेदार सा Afghani egg curry. काफ़ी मज़े की बनी थी, इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसको आप किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, या पराठे या रोटी, तंदूरी रोटी या नान, किसी के साथ भी ये काफ़ी अच्छी लगती है। इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें और काफ़ी सिंपल भी रहती है, कोई इसमें मसाले वसाले कुछ भी नहीं रहते हैं, बिल्कुल सिंपल रहती है एकदम।